Hello everyone, I welcome in VISIONLOK. आज हम स्टार्ट करेंगे Extended Relational Algebra Operation. अब इसमें हमारे कुछ ऑपरेशन आते हैं, जैसे इसका एक ऑपरेशन आउटर ज्वाइन के टाइप में जो एक्सटेंड किए गए हैं रिलेशनल अलजेब्रा से, जो एक्सटेंड किए गए हैं। जैसे सबसे पहले हमारा आता है generalized projection और दूसरा हमारा आता है Aggregate Function. Aggregate Function और generalized projection को देखेंगे। स्टार्ट करते हैं ऑपरेशन इन रिलेशनल अलजेब्रा। तो हमारे generalized projection, जो हम प्रोजेक्शन को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ये उसी का एक्सटेंशन, एक्सटेंशन है ये, ठीक है। तो हमने क्या किया है, इसमें एक्सटेंड किया है इसको एक्सटर्नल रिलेशनल अलजेब्रा के अंदर। Extended Relational Algebra मतलब जो रिलेशन अलजेब्रा है उसको हमने ज़्यादा कैपेसिटी प्रोवाइड करने के लिए, ज़्यादा उसकी पावर इंक्रीज करने के लिए हमने इसका यूज किया है एक्सटेंडेड वर्जन, ठीक है। तो that is a extended relation algebra operation. यहाँ पर अलग इसके ऑपरेशन होते हैं जिससे हम जो हम पहले ऑपरेशन यूज करते थे उन्हीं को हमने थोड़ा सा एडवांस किया है, थोड़ा सा हमने ड्राइव किया उन्हीं ऑपरेशन को। तो यहाँ पर हम देखते हैं जो generalized projection है वो हमारा निकला है projection operation से। तो बोल सकते हैं ये जो प्रोजेक्शन का एक्सटेंशन है, इसमें क्या करते हैं प्रोजेक्शन के जो एक्सटेंशन है इसमें हम अर्थमेटिक ऑपरेशन का यूज करते हैं प्रोजेक्शन में। जो projection operation हमने ऑलरेडी देखा था उसमें हम अलग अलग टाइप से जो मैथमेटिक अर्थमेटिक ऑपरेशन का यूज करते हैं, ठीक है। तो इसमें बोलते हैं it is the extension of projection operation in which arithmetic function use in projection list. जो हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसमें हमने अर्थमेटिक ऑपरेशन का यूज किया है और उसकी हेल्प से क्या करेंगे हम इसको जनरल, generalized projection operation को अप्लाई करते हैं। इसे हम नोट करते हैं, जैसे हम उसको नोट करते थे पाई, इसके कुछ फंक्शन का आता है एफ वन एफ टू, ये हमारे जितने भी हमारे एफ वन एफ जो भी होंगे हमारे फ्रॉम एक्सप्रेशन। तो इस टाइप से हम यूज करते हैं। ई, ई यूज हो जा, ई हमारी यूज होता है ई एक्सप्रेशन के लिए, जो हमारा रिलेशनल एक्सप्रेशन होगा एक्सप्रेशन। हमारे एफ होता है ये एफ, ये हमारे जो ऑपरेशन हम यूज कर रहे हैं, ठीक है, इसमें जो भी हमारा एक्सटेंशन रहेगा उसको हम बताते हैं यहाँ पर। जैसे हम एक एग्जांपल देखेंगे यहाँ पर, इसमें हमारे ऐप वगैरह जो आएँगे इनको हम बोलेंगे ये हमारे अर्थमेटिक एक्सप्रेशन होंगे, अर्थमेटिक एक्सप्रेशन होंगे जिनके स्कीमा में हम एट्रीब्यूट कांस्टेंट इन्वॉल्व होते हैं। स्कीमा में हम क्या करते हैं, जो इन्वॉल्व होते हैं हमारे एट्रीब्यूट और कांस्टेंट इन्वॉल्व होते हैं, ये हम बोलेंगे अर्थमेटिक ऑपरेशन। जो भी हम अर्थमेटिक ऑपरेशन अप्लाई करेंगे वो हमारे यहाँ पर होगा। ये हो गया हमारा अर्थमेटिक एक्सप्रेशन, ये हो गया expression in relational algebra, expression होगा, इस टाइप से इसको डिनोट करते हैं। तो हम एक एग्जांपल देखते हैं, एग्जांपल की तरह हम देखेंगे एक अपना। जैसे हमारे पास ये टेबल दे रखी है, पेशेंट रिलेशन हमारे पास है।
इसमें पेशेंट का डेटाबेस है, तो पेशेंट नेम, टेस्ट अमाउंट और डॉक्टर अमाउंट, मतलब टेस्ट का कितना अमाउंट आया, डॉक्टर का कितना अमाउंट आया। तो पेशेंट का नाम दे रखे हैं हमारे चार, हमारे हमारे पेशेंट दे रखे हैं। तो हम इसमें किसी भी टाइप के कोई भी अर्थमेटिक ऑपरेशन का हम यूज करेंगे। तो जब हम अर्थमेटिक ऑपरेशन कोई भी यूज करेंगे तो मान लो कि हम इसमें प्रोजेक्ट कराते हैं, हमने प्रोजेक्ट कराना है, इसमें हम एग्जाम्पल ले ले रहे हैं हमारा पाई, हमें प्रोजेक्ट कराना है पी नेम, मतलब patient name and total amount. तो जो टोटल अमाउंट होगा वो कहाँ से आएगा, वो आएगा हमारा test amount plus doctor amount. तो टोटल अमाउंट आएगा, ये हमारे इस एक्सप्रेशन के थ्रू आ जाएगा हमारा। तो दो चीज़ शो करानी है हमें, पेशेंट नेम और total amount plus doctor name. मतलब यहाँ पर हमने प्लस जो अर्थमेटिक ऑपरेशन का यूज कर दिया। फ्रॉम जो रिलेशन था हमारा रिलेशन था that is a patient, patient को हमने पी के थ्रू लिख लिया है। तो इस टाइप से हम लिख सकते हैं, इसको मैं डिटेल में यहाँ पे लिख देता हूँ, pi P name comma test amount plus doctor amount, ठीक है। ये हमारे आ गया फ्रॉम रिलेशन हमारा कौन सा है, पेशेंट, पेशेंट रिलेशन के हमें ये निकालना है। तो हमने यहाँ पे इस चीज़ को अप्लाई कर दिया। तो जब हम अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हमारा पेशेंट नेम इसको प्रोजेक्ट कर देगा, ये पेशेंट नेम प्रोजेक्ट होंगे। और इसके बाद में जो प्रोजेक्ट होगा यहाँ पर T plus D, T plus D यहाँ पर प्रोजेक्ट होगा। तो इनका अर्थमेटिक ऑपरेशन मतलब प्लस जो ऐड होंगे इनका अमाउंट तो वो यूज होगा। जैसे इसमें देखेंगे अनिता का वन थाउजेंड, इसका देखेंगे तो टू थाउजेंड, इसका देखेंगे तो फाइव हंड्रेड, इसका देखेंगे तो टू थाउजेंड। तो ये हमें सामने हो जाएगा ये। तो इस टाइप से हम यूज करते हैं Generalized Projection का। जैसे अगर इसकी हमें क्वेरी लिखनी हो तो हम क्वेरी लिख सकते हैं इसकी। जैसे क्वेरी लिखनी हो तो क्वेरी हम लिख सकते हैं कि how much amount, how much total amount, total amount pay by patient. तो जो टोटल अमाउंट हॉस्पिटल में पे करना पड़ेगा पेशेंट को, तो उसे हमें देखना है। तो उसको हमने ये हमने एक्सप्रेशन लगाया अपना और हमारे सामने ये रिजल्ट आ गया। तो इसका हम यूज करेंगे, ये हमारा होता है Generalized Projection. यहाँ पर हम किसी भी टाइप का ऑपरेशन यूज कर सकते हैं। जैसे हमें टेस्ट अमाउंट और डॉक्टर अमाउंट को हम प्लस किया था। हम मान लो कि यहाँ पर हमने टोटल अमाउंट लिख लिया कि हमारा टोटल अमाउंट दे रखा है, टेस्ट अमाउंट इतना है, ठीक है, या फिर एडवांस कितना है, हमने हमने इसमें प्लस भी लगा सकते हैं, माइनस भी लगा सकते हैं, या फिर इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। हम कोई भी अर्थमेटिक एक्सप्रेशन का यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं जनरलाइज ऑपरेशन में। ये था हमारा पहला ऑपरेशन। अगला हम ऑपरेशन देखते हैं Aggregate Function. तो Aggregate Function क्या होता है?
अब Aggregate Function का जो हम यूज करते हैं वो रिलेशनल अलजेब्रा में भी यूज करते हैं इसका हम, इसके अलावा एसक्यूएल वगैरह में भी यूज करते हैं, एसक्यूएल में भी हम इसका यूज करते हैं। तो ये क्या Aggregate Function क्या होता है, तो इसको हम अप्लाई करते हैं, ये जैसे कोई हमारे पास सर्टेन एंड कोई certain group of table tuples हैं, या फिर हम देखें कोई एंटायर रिलेशन है उस पर हम अप्लाई करते हैं। तो हम देखते हैं कोई हमारे कंडीशनल टपल है या फिर फुल रिलेशन पे इस चीज़ को अप्लाई करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। It can be applied on a relation or certain group of tuples in relation to take a collection of value and return in single value as a result. तो जो रिजल्ट में वैल्यू हमें दिखाई देगी, हम इस पर जो भी ऑपरेशन यूज करेंगे वो हमें क्या होगी, सिंगल वैल्यू यहाँ पर हमें शो होगी। यहाँ पर हम जो भी हमें ऑपरेशन, ऑपरेशन का यहाँ पर यूज करना है तो हमारे सामने जो ऑप्शन होगा, जो अवेलेबल होगी रिटर्न वैल्यू, वो सिंगल वैल्यू होगी हमारे यहाँ पर। तो इसमें देखते हैं, इसमें हम एग्रीगेटिंग फंक्शन में कौन कौन से ऑपरेशन यूज करते हैं। जैसे हमारे पास ऑपरेशन आते हैं उन ऑपरेशन का यूज करते हैं। जैसे हमारे पास एक ऑपरेशन आता है मिनिमम वैल्यू, जैसे हमारे पास ऑपरेशन आएगा मिनिमम, मिनिमम के लिए हम मिन यूज करते हैं, मिन आ गया, या फिर मैक्सिमम निकालने के लिए, मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करने के लिए आ गया सम ऑपरेशन हम यूज करते हैं। हमारे पास एवरेज ऑपरेशन आता है, एवरेज का हम यूज करते हैं। इसके अलावा काउंट वगैरह का यूज कर सकते हैं हम, ठीक है। तो ये हमारे पास अलग अलग ऑपरेशन आते हैं, इनका यूज करते हैं हम, इनको अप्लाई करते हैं हम एंटायर रिलेशन पे या फिर सर्टेन ग्रुप ऑफ टेबल के जो टपल्स के ऊपर। ये हमारे ऑपरेशंस आते हैं, यहाँ पे लिख दिया है मैंने। अब इस एक्सप्रेशन को हम लिखते कैसे हैं इसको हम देखते हैं। तो इसको हम नोट करते हैं, जो एग्रीगेटिव ऑपरेशन आता है हमारा, तो उसको हम नोट करते हैं जी से, जिसे हम नोट करते हैं। जैसे इसको हमें लिखना है एग्रीगेटिव जो ऑपरेशन आ गया हमें, तो यहाँ पे लिखना है तो हम इसको लिखेंगे जी, और जो भी हमारा एफ, जो भी हमें अप्लाई करना होगा, जो भी ऑपरेशन हमें अप्लाई करना होगा, एफ किस एट्रीब्यूट पे करना है हमें, ए, और जो भी हमारा एट्रीब्यूट होगा, अगला फंक्शन करना है ए टू, जो भी हमारा डैश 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 होगा, तो उस पर हम यूज करेंगे ऑन एक्सप्रेशन, जो भी हमारे पास एक्सप्रेशन होगा, इस टाइप से इसको डिनोट करते हैं। और अगर हमें ग्रुपिंग का अगर निकालना होता है तो यहाँ पर जी का यूज कर लेते हैं इधर का, ठीक है। जो लिस्ट ऑफ एट्रीब्यूट जो ग्रुप में है, जैसे हमें किसी का ग्रुप वाइज डेटा को फाइंड करना है, जो ग्रुप वाइज निकालना है, तो उसका हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो हम इसमें देखते हैं कि कैसे इसका यूज करते हैं। जैसे हमारे पास एक टेबल आती है, हमारे पास एक रिलेशन है दैट इज पेशेंट। पेशेंट हमारे पास एक टेबल है, तो उसमें हमारे पास patient name, test amount, test type और डॉक्टर अमाउंट दे रखा है। हम इसमें इस चीज़ का अप्लाई करेंगे, तो जब अप्लाई करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आएगा। हाँ, एक चीज़ और यहाँ पर जो रिजल्ट आता है, ठीक है, तो जो भी रिजल्ट आएगा फाइनल, उस रिजल्ट का कोई नाम नहीं होगा, तो उसको हम रीनेम ऑपरेशन का यूज करेंगे उसको एक नाम देने के लिए, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर एक एक्सप्रेशन लिखता हूँ, जैसे जी हमने यूज किया जी सम। हम यहाँ पर सम ऑपरेशन जो हमने यहाँ पर ऑपरेशन बताए थे जो यूज करते हैं, तो हम इनको यूज करेंगे। तो सम हमारा ऑपरेशन हो गया। अब सम किसका करना है हमें, टेस्ट अमाउंट, टेस्ट अमाउंट, जो हमारा टेस्ट अमाउंट का सम हमें यहाँ पर चाहिए। तो एट्रीब्यूट का नाम लिख दिया, एट्रीब्यूट कौन सा है, टेस्ट अमाउंट। जैसे हमारा एट्रीब्यूट था, हमने क्या ऑपरेशन यहाँ पर लगाया, ऑपरेशन का हमने यहाँ पर लिख दिया। अब इसके बाद लिखेंगे इसको हमें सेव करना होगा, मतलब रीनेम ऑपरेशन का हमें यहाँ यूज करना पड़ेगा, तो इसे बताना पड़ेगा एस, एज कैसे यूज करना है हमें, that is total test amount. तो जो हमारे पास टेबल का नाम आएगा that is total test amount. तो यहाँ पर इसका यूज करेंगे टोटल टेस्ट अमाउंट, और जो हमारा एक्सप्रेशन होगा, मतलब जो हमारे रिलेशन होगा मेन पेशेंट, पेशेंट। तो इस टाइप से हम इसको नोट करेंगे। और जैसे अगर हम इसमें ग्रुपिंग निकालनी है तो ग्रुपिंग के लिए हम लिख सकते हैं कि जैसे मुझे क्या किस पे अप्लाई करना है। जैसे मान लो मैं टेस्ट टाइप निकाल रहा हूँ कि मुझे टोटल टेस्ट अमाउंट चाहिए सीबीसी का, तो यहाँ पर जो होगा मुझे यहाँ पर बताना पड़ेगा कि जो टेस्ट है वो टेस्ट टाइप है मैंने कौन सा अप्लाई किया है। तो जो भी टेस्ट टाइप होगा यहाँ पर मैं ग्रुप लिख दूँगा उस टेस्ट टाइप का, जो भी मेरा ग्रुप होगा, ठीक, जैसे टेस्ट टाइप सीबीसी, और यहाँ पर इस चीज़ को अप्लाई कर देंगे, जो सीबीसी का जितना भी टोटल टेबल के अंदर जो टोटल एट्रीब्यूट के अंदर जो अमाउंट होगा वो ऐड होकर आ जाएगा। तो हम देखेंगे यहाँ पर हमारा रिजल्ट क्या आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले टोटल टेस्ट अमाउंट जो रिलेशन जो हमारा आएगा वो क्या होगा, टोटल टेस्ट अमाउंट, ये हम देखेंगे हमारे पास आ गया टेस्ट अमाउंट, ये आ गया हमारे पास टोटल अमाउंट का सम, हमारे पास एक एट्रीब्यूट आ गया। तो इसके हमें सबका सब कर, सम कर देंगे, इसका सबका सम हो जाएगा हमारे पास, सम आएगा हमारे पास टू पॉइंट फाइव, ढाई हज़ार रुपये। ये हमारे पास रिलेशन आ गया है। अगला, अब इस रिलेशन का नाम क्या होगा, इसका नाम हमने दिया है total test amount, total test amount, ये इस रिलेशन का नाम होगा। जैसे हमने यहाँ पर लिखा है टोटल टेस्ट अमाउंट, तो इस रिलेशन का नाम होगा। और हमारे पास जो एट्रीब्यूट आ गया that is a total test amount, उसकी वैल्यू आ गई टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो ये हम अप्लाई कर सकते हैं। या इसके अलावा हम इसके बेस पर अगर फाइंड करना है हमें, हमने देखा कि हमें फाइंड करना है सिर्फ और सिर्फ सीबीसी का, तो सीबीसी के में जब हम फाइंड करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, पेशेंट का नाम हम प्रोजेक्ट करा लेंगे और पेशेंट का नाम जैसे अनीता एंड अशोक, तो उसमें हमारा वो डेटा आ जाएगा। तो इस टाइप से हम इसमें जो भी कंडीशन होगी वो कंडीशन हम लगाकर, जैसे हम यहाँ पर इस जगह हम कंडीशन लगा देंगे, जैसे दूसरे मैं एग्जांपल देके देता हूँ। तो यहाँ पर हम लगा सकते हैं जैसे पी ने, या हमारे पास आ गया ये टेस्ट टाइप, जैसे हमारे पास टेस्ट टाइप।
जी, और इसमें हम यूज कर लेंगे सम, किसका सम, टेस्ट अमाउंट का, test amount from patient relation, patient relation. तो इसमें फाइंड कर लेंगे तो हमारे पास जो आएगा वो आ जाएगा हमारे पास टेस्ट टाइप, टेस्ट टाइप के अकॉर्डिंग, टाइप में हमारे कौन सा आएगा ये, हमारे पास दो टाइप आ जाएंगे टेस्ट टाइप के अकॉर्डिंग। ऐसे हमें इसके देखना है, सीबीसी का आ जाएगा हमारे पास, सीबीसी का, और दूसरा हमारे टेस्ट आ जाएगा एक्सरे का, थोड़ा स्पेस कम है एक्सरे का। तो यहाँ पर हम टेस्ट टाइप हो गया, यहाँ पर हम, हम यहाँ अगले में हम अपना सम निकाल लेंगे, sum test amount, sum test amount. तो हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा ये दो एट्रीब्यूट आ जाएंगे, इनका जो भी हमें नाम देना है वो नाम दे सकते हैं। इनका कॉस्ट किसका है, सीबीसी का कॉस्ट हमारा 500, यहाँ पर यहाँ पर आ जाएगा 1500 रुपये यहाँ पर आ जाएगा, और एक्सरे का आ जाएगा 1000। ये हमारे पास है। इसका नाम हमने जो भी इसका नाम देना है, हम इसको टोटल टेस्ट अमाउंट दिया था तो टेस्ट बाई टेस्ट अमाउंट लिख सकते हैं, जो भी हमें नाम देना है यहाँ पर हम इसको दे सकते हैं। तो ये हमारे पास Aggregate Function का हम इस टाइप से यूज करते हैं। और जैसे अगर इसमें देखते हैं कि कोई नल, नल वैल्यू वगैरह अगर दिखाई देती है, जैसे हमने यहाँ पर देखा कि टेस्ट अमाउंट सीबीसी का कुछ था ही नहीं, मतलब मान लो कि डॉक्टर अमाउंट हमने खत्म कर दिया कि डॉक्टर अमाउंट कुछ नहीं है, नल है यहाँ पर, नल वैल्यू। तो अगर उस टाइप से कुछ यूज करते हैं कि क्या होगा, तो हमारे पास सारे ऑपरेशन यूज होंगे एक्सेप्ट काउंट। जो काउंट ऑपरेशन होगा वो क्या होगा, तो ये जो है नल वैल्यू को इग्नोर कर देगा। काउंट ऑपरेशन में क्या होगा, नल वैल्यू इग्नोर हो जाएगी, नल वैल्यू इग्नोर, बाकी सब में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, बाकी सब वैसे के वैसे ही रहेंगे, वहाँ पे, वहाँ पे हमारा कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो ये हमारा है aggregate function. Thank you, thank you everyone.